आपको भी कुछ हाँ?
कुछ नहीं बोल पाएंगे, हमारे बोल नहीं पाएंगे, हम नहीं बोल पाएंगे कुछ भी। हम हाँ ठीक नहीं है।
तभी ठीक नहीं? क्या करते हैं आप?
बीमार वमार रहते हैं हम, बीमार वमार रहते हैं जरा।
हाँ?
अब तिरसठ साल हो गई, बाईपास सर्जरी भी हुई है, इस टाइम बीपी हाई था, मेरे साइड में हो गया, बीपी भी हाई था, तबीयत भी ठीक नहीं थी इसलिए।
क्या उम्र है आपकी? हाँ? तिरसठ साल के हैं।
हाँ
तो क्या गवर्नमेंट उसमें
नहीं, मैं यहीं खाना वाना बेचा करता था यहाँ पहले, पहले यहाँ लंच लगा के दोपहर में खाना बेचता था मैं।
तो फिर अब क्या करते हैं?
कुछ बस बच्चे करते हैं तो
धंधा है?
बच्चे करते हैं काम हम।
तो धंधा पहले से अब ठीक हुआ है?
नहीं, धंधा तो बेकार है इस टाइम।
किस टाइम से?
यहाँ खाना वाना बेचते थे, यहाँ बहुत बहुत बिकता था, तो वो बात ही नहीं है इधर।
तो पहले की तुलना में अब धंधा ठीक नहीं है?
नहीं, कमाई नहीं है अभी लोगों को।
क्यों?
यहाँ यहाँ जो खाना ब, ब, बेच भी रहा है।
लोग तो रहे हैं कि अर्थव्यवस्था बहुत तेज है।
नहीं भाई साहब, बिल्कुल नहीं है, वो चीज़ तो नहीं है। जो हम कमा लेते थे पहले, वो नहीं कमा पाते हम लोग ना, वो खुद खुद कहते हैं नहीं कमा पाते।
अरे लोग कहते हैं कि अगर महंगाई बढ़ रही है तो लोगों की कमाई भी बढ़ रही है।
नहीं नहीं, हमारा दामाद फ्री घूम रहा है बेचारा, खाली घूम रहा है, पढ़ा लिखा हो गया ये कह रहा है कोई गाड़ी दिलवा दो, कोई काम लगवा दो। वो एंड जी बस बहुत पूछिए, बहुत बुरा हालत है।
सरकार तो सही चल रही है।
नहीं, हम कुछ भी, हमें इस बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं है, लेकिन खाने ये कारोबार ख़त्म है।
और ये जो विपक्षी वाले जो इंडिया बनाए उसका क्या?
मैं मुझे उसकी भी जानकारी नहीं है ज़्यादा।
मोदी जी का मामला ठीक है?
अरे उन्हीं को पता होगा, ये जैसा भी चल रहे हैं वो उन्हीं को चलाने जो चलते जा रहे हैं, उन्हीं के साथ चले जा रहे हैं लोग, जैसे चलाए जा रहे हैं। अब जिसकी लाठी उसकी भैंस, चले जा रहे चले जा रहे लोग, जो सच्चाई है।
जनता उनको चुन रही है ना?
अब ये तो पता नहीं हमें,
क्यों? जनता ने चुना दो बार ना।
हो सकता है दोबारा चुन ले, हमें क्या कर सकते हैं हम उसको।
क्या आपको लग रहा है? आपको कुछ उम्मीद लग रही है?
मुश्किल सा लगता है थोड़ा, थोड़ा मुश्किल सा ही लगता है।
हाँ?
जिस तरीके से लोगों के काम वाम नहीं है, वो कहते कांग्रेस आ जाए दोबारा, कुछ खा रहे थे, कुछ खिला रहे थे, कुछ बांट रहे थे, कुछ नौकरी थी।
क्यों?
सच्चाई तो है,
खिला तो ये भी अस्सी करोड़ लोगों को राशन है।
पता नहीं कुछ खिला रहे हैं नहीं खिला रहे।
राशन नहीं दे रहे पाँच किलो?
5 किलो राशन से क्या होगा, सड़ा हुआ आटा है गीला वाला, जो गेहूँ भीग जाती है ना, उसको पिसवा के दे दोगे तो, और जो गेहूँ लोगे तो पिसवाई तो पिसवाई छोड़ देगा, पिसा हुआ लोगे तो एक सौ तीस रुपया ले लेगा साथ में। 5 किलो आटा देगा ना तो 12 रुपये किलो के पैसे ले लेगा वो उसकी पिसवाई। लाया था मैं आटा,
तो पाँच किलो वाला जो मिलता है,
वो फ्री थोड़ी मिलता है पैसा
है फिर ये मिलता है अनाज गरीबी रेखा के नीचे जो लोग हैं।
नहीं, फिर जो हमारे को राशन मिलता है उसमें वो पिसे हुए आटे के पैसे लेता है, तो कहता गेहूँ ले जाओ।
वो आप दूसरे राशन की बात कर रहे हैं। चलिए, आपकी तबीयत ठीक है ना आप?
हाँ हाँ, डबल।
आप ठीक। हाँ जी, हाँ बोलिए।
अभी Manipur पर चर्चा हो रही थी तो मुझे एक छोटा सा शेर याद आता है कि जब चुना ही था कत्लेआम का हुनर देखकर, जब चुना ही था कत्लेआम का हुनर देखकर, तो फिर तुम्हें क्यों इतना आश्चर्य है लाशों का शहर देखकर। अब लोगों में आप भी बात कर रहे थे तो मैं लोगों की मानसिकता देख रहा था कि जो धर्म एक कहा गया है कि धर्म अफीम होती है, तो धर्म की अफीम जो लोगों ने इतना बुरे तरीके से चाट लिया है, देश के जो बुनियादी मुद्दे हैं वो गौड़ हो गए हैं, धर्म प्रथम हो गया है, जो कि धर्म धर्म इत धार्यते, जो धारण करने लायक है वही धर्म है। लेकिन यहाँ धर्म का केवल इतना ही मतलब है, हिंदू मुसलमान, पाकिस्तान हिंदुस्तान, मतलब गजब की एक मॉब टाइप का जो लोगों की एक विचारधारा है। देश में कभी-कभी चिंता होती है कि हम जैसे युवा अगर एक बार पथभ्रष्ट हो जाएं तो एक बार समझ में आता है कि एक उम्र के बाद संभल जाएंगे, लेकिन लगता है कि साठ साठ पैंसठ पैंसठ साल सत्तर सत्तर साल की उम्र के लोग जिन्होंने बचपन अपना सांप्रदायिक सौहार्द में बिताया है, जिन्होंने यहाँ पर हिंदू मुस्लिम हिंदू हिंदुस्तानी और गंगा जमुनी तहजीब को जिन्होंने देखा है, महसूस किया है और उसी का सानिध्य में वो पले बढ़े हैं और आज भारत विश्व की सबसे शक्तिशाली देशों में आज शुमार है। लेकिन जरा कल्पना कीजिए सर कि अगर हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ, नेहरू जी इतने सांप्रदायिक होते, हिंदू मुस्लिम हिंदुस्तान पाकिस्तान गाय गोबर का।
अरे उतना पीछे हम नहीं जाते हैं, लेकिन आपसे एक बात कहते हैं, आप क्या करते हैं?
मैं सर पत्रकार था, लेकिन अब पत्रकारिता रही नहीं तो हमने भी पत्रकारिता छोड़ दिया।
अच्छा ठीक, मैं आपसे एक बात कहता हूँ, जो आपने कहा कि धर्म अफीम का नशा है, ये जो है कोट, ये जो वाक्य है वो मार्क्स का लिखा हुआ है, कार्ल मार्क्स।
जी। जी। जी जी जी।
अब आपको मालूम है कि मार्क्सिज्म, कम्युनिज्म, साम्यवाद दुनिया के कितने देशों में बचा, और ये विचारधारा जो 20वीं शताब्दी में बहुत तेजी से पनपी थी, बहुत वो विचारधारा उतनी तेजी से सिमटती हुई चली जा रही है।
जी।
और दुनिया के तमाम देशों में राष्ट्रवाद, धर्म आधारित वितंडावाद, मैं, मैं उसको ये भी कहता हूं कि वो ये, ये बहुत तेजी से हर रा-, हर, हर तरफ आप दुनिया।
सर विचार जी। जी। जी बिल्कुल सर। लेकिन लेकिन सर मैं आपकी बात से सर असहमत होते हुए बहुत विनम्रतापूर्वक ये कहूँगा, किसी विचारक के रहने से, किसी विचार के न रहने से ऐसा नहीं कि उसकी प्रासंगिकता खत्म हो जाती है। आपको मैं दो चीज़ दे, देख बताता हूँ। ये दुनिया के दो नक्शा लीजिए, एक नक्शे पर चिन्ह लगाइए कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा भुखमरी है, बेरोजगारी है, अपराध है, महिलाओं पर अपराध है, भ्रष्टाचार है, धर्म के नाम पर सबसे ज़्यादा विसंगतियां हैं, और दूसरा नक्शा लीजिए जहां पर धर्म आधारित शासन सत्ता है। आपको दोनों चीज़ें एक जगह मिलेंगी। जहां पर धर्म आधारित शासन है वहां पर सबसे ज़्यादा समाज की कुरीतियां हैं, विसंगतियां हैं, अमानवीय कृत्यों की वहां भरमार है, क्योंकि वहां पर जो जस्टिफाई करने वाले लोग हैं वो धर्म का झंडा लेकर, जैसे सरकारी कार्यालयों में छिपकली मक्खी खाकर गांधी के फोटो के पीछे छिप जाती है, ठीक उसी तरीके से ये जो धर्म के तथाकथित झंडा बरदार हैं, जिन्हें धर्म का ध नहीं पता है, जिन्हें संस्कृति का स नहीं पता है, जिन्हें परंपराओं का प नहीं पता है, लेकिन वो संस्कृति, धर्म और परंपरा के सबसे बड़े झंडा बरदार होते हैं।
चलिए ठीक है, आपकी ये बात बहुत हद तक इसलिए भी मैं मानता हूँ कि धर्म कोई भी धर्म जब कट्टरता को के करीब पहुंचता है, जब किसी को भी किसी भी धर्म में कट्टरवाद हावी हो जाए और दूसरे धर्म के प्रति नफरत की भावना पैदा हो जाए, तो फिर उस समाज में अच्छा कुछ नहीं हो सकता।
और सर सबसे बड़ी बात सर, एक सर आप सनातन सर एक मिनट सर मैं और लूँगा सर, एक मिनट सर सर सनातन की बात होती है, सनातन की बात होती है, सनातन सर
ए, एक मिनट, एक मिनट, अभी अभी अरे आज बात हम कर रहे हैं Manipur की, आज हम बात कर रहे हैं महिलाओं के अत्याचार की।
तो सर महिलाओं के अत्याचार में देख लीजिए सर, प्रधानमंत्री को इतने दिन बाद मिला है केवल 36 सेकंड Manipur पर बोलने के लिए। वो प्रधानमंत्री जो कहते हैं कि हमारे घर की महिलाएं बेटियां हैं, वो पहलवानों के उत्पीड़न पर चुप रहते हैं। वो प्रधानमंत्री आप बताइए Rajasthan से जोड़ते हैं, बंगाल से जोड़ते हैं।
आप बताएंगे? अरे रुक जाइए, आपका भाषण हो गया, आप कुछ बताएंगे इनकी बात पर?
नहीं, ये बात तो बिल्कुल सही कह रहे हैं, बात ये बिल्कुल सही कह रहे हैं।
हाँ?
हाँ, इस बात इनकी बातों में कहने में जो क्षमता है ना, वो बिल्कुल सत्य है। और जनरल आदमी नहीं बोल पाए वो अलग चीज़ है, बाकी ये सही कह रहे हैं।
अरे आपको ये क्या लग रहा है, ये जो Manipur में हुआ, ये जो बीजेपी सरकार ने किया अभी तक, उसके बारे में आपका क्या विचार है और 2024 में क्या होगा?
सरकार बोलती क्यों नहीं किसी चीज़ पे, चुप क्यों रह जाती है?
एक पूरा सेशन पिछला धुल गया, अडानी मामले पर बहस नहीं हुई उसी पर।
ये ये भी ये ये भी धुलेगा, इस सीजन में कुछ नहीं होगा, चौबीस तक ऐसे ही चलेगा। लास्ट में फिर राम मंदिर का झंडा पकड़े वोट पड़ जाएंगे, हिंदू मुस्लिम नाम पे वोट पड़ेंगे, सरकार फिर आ जाएगी।
वही राम मंदिर
बिल्कुल राम मंदिर ही आएगा लास्ट।
तो जनता समझ भी रही है तब भी
पूरी समझ रही है, मजबूरी है जनता सामने, जनता के सामने ऐसी स्थिति बन गई है कि करे क्या,
दूसरी तरफ और बेकार है,
और ज़्यादा बेकार हो जाता है दूसरा, इससे बढ़िया ये, उससे बढ़िया यही ठीक है, इसी को दे दो।
हा? दूसरी तरफ कोई दिखाई दे रहा है
दूसरी तरफ दिखाई नहीं दे रहा है, पर शायद कोई आ सकता है, आ जाए परमात्मा के हाथ में, ये इनके हाथ में ये तो है नहीं कि मैं आजीवन यही रहूँगा। ये
नहीं? ये जो दूसरी तरफ इंडिया वाले हैं, इनमें कोई उम्मीद लग रही है?
हाँ, इस समय तो थोड़ी कमज़ोर है, पर यह शायद बन गई तो बहुत ऊपर बनेगी।
आप बताइए, आप क्या कह रहे थे?
सर मैं Manipur के मुद्दे पे जो आप मुझसे पूछ रहे थे, Manipur का मुद्दा ऐसा है जी, हमारे मोदी जी जो हैं इस पे कोई बात नहीं करना चाहते। क्यों नहीं करना चाहते उसका क्या
नहीं, सरकार का गृह मंत्री ने कहा हम तो चर्चा के लिए तैयार हैं।
सर चर्चा के लिए तैयार तो हैं, लेकिन पहले मोदी जी उसके खिलाफ कुछ बोले तो सही। चर्चा के लिए जो असेंबली बैठ रही है जिस पे बार बार बर्खास्त हो जा रही है, वो नहीं होने दे रहे, उस पर पहले मुद्दे पे बात तो करें। ढाई महीने बाद इस पर आप बात करने को तैयार हो रहे हैं, ढाई महीने पहले क्या था? आपको पता होते हो आपने नहीं करी कार्रवाई, क्योंकि आपके मुख्यमंत्री थे, आपके मुख्यमंत्री थे, सरकार आपकी है, राज्य आपका है, आप सरकार में हो तो आप बोलोगे।
अरे ये तो मैं खुद कहता हूं कि मुख्यमंत्री को, ऐसे मुख्यमंत्री को और इस इतने दिनों के बाद उनको तो इस्तीफा देना चाहिए था, लेकिन पता नहीं क्या बात है कि डबल इंजन की सरकार है। कुछ बताएंगे?
जी।
अरे हम जानने आए हैं Manipur पर आम जनता का क्या सोचना समझना है और ये जो महिलाओं के अत्याचार को लेके सत्ता पक्ष विपक्ष में तू तू मैं मैं संसद की कार्रवाई नहीं चल रही, आम आदमी क्या सोचता है?
आम आदमी अब कायदे से सोचना शुरू किया है।
किस पर?
Manipur कांड जो हुआ है।
ओ तो एक बात मुझे बताइए, ये बात सच है ना कि इन महिलाओं के वीडियो आने के बाद लोगों के दिमाग में Manipur में क्या हो रहा है और क्या स्थितियां, तब लोग जानना शुरू किए ना?
नहीं नहीं, जब वो वीडियो आया है और इस पर माननीय प्रधानमंत्री ने कोई अपना बयान नहीं दिया, तो इस पर एक जाहिर सी बात है कि आक्रोश देश में है। इस चीज़ को चूंकि मीडिया घराना जो उनके पक्ष में है वो इस चीज़ को दबा रही है। अदम गोंडवी साहब का एक शेर है।
अरे यार शेर वाले बहुत मिल जा रहे हैं
कि यक्ष प्रश्नों में उलझ कर रह गई बूढ़ी सदी, ये हमारे प्रतीक्षा की घड़ी है या हमारे प्यास की। इस व्यवस्था ने युवा पीढ़ी को आखिर क्या दिया, सेक्स की रंगीनियां या गोलियां सल्फास की। जिस्म क्या है रूह तक, Manipur पर जिस्म क्या है रूह तक सब कुछ खुलासा देखिए, आप भी इस, इस भीड़ में घुसकर तमाशा देखिए। और जो बदल सकती है इस दुनिया के मौसम का मिजाज, उस युवा पीढ़ी के चेहरे की हताशा देखिए, आप भी इस भीड़ में घुसकर तमाशा देखिए। तो यह एक जो बनाया गया है आभा मंडल कि इस राज्य में हो ये हो रहा है, इस राज्य में हुआ है, तो कांग्रेस में क्या हुआ वो तो समय बीत गया, जवाब दे दिया।
जनता ने उनको जवाब दे दिया, कांग्रेस
आपने क्या किया? आप चूंकि मीडिया में बोलेंगे नहीं और उनका भी प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है तो सुनियोजित तरीके से होता है, वहाँ चुनिंदा लोग जाते हैं। तो प्रधानमंत्री को इस पर बयान देना चाहिए। इससे जघन्य अपराध इस पूरे विश्व में कहीं नहीं हुआ है। ये बहुत ही रोहिंग्यों का जो मामला था, हम, मुझे तो लगता है कि यहाँ महिलाएं जो है भारत में शरणार्थी बन करके रह रही हैं। आप चूंकि जो है देवी की पूजा करते हैं, सरकार आप कह रहे हैं कि हम हिंदू धर्म की रक्षा कर रहे हैं, ये, ये हिंदू धर्म या किसी भी विश्व के किसी भी धर्म में इस तरह का अनैतिक आचरण नहीं हुआ है। और वहाँ की पुलिस, आप जो है आपका गृह मंत्री, आपकी सरकार, सब कुछ आपके कमांड में है और आप दोष कांग्रेस को देंगे, अन्य राज्य की तुलना करेंगे, किसी राज्य से, विश्व के किसी देश से इस घटना की तुलना नहीं की जा सकती है।
और Manipur जो 80-90 दिनों से जहां जो, जो हालात है उससे तो नहीं की जा सकती।
नहीं, कहीं नहीं तुलना की जा सकती है। जितना नरसंहार वहाँ हुआ है और जिस तरह का नग्न तांडव पुलिस के सामने किया गया है, ये कहीं ना कहीं इसमें कुछ लोग सरकार के हैं जो ये चाहते हैं कि 2024 का चुनाव इन्हें लग गया है कि हम हार रहे हैं, क्योंकि जनता जो है चुप है।
हा?
इतनी महंगाई है, मैं कल ट्रेन से मुरादाबाद से आ रहा था, मैंने देखा जो वहाँ जनरल ट्रेन में आइए आपको वहाँ जनता दिखेगी। भाजपा के नेताओं से मैं कहना चाहूँगा, या मोदी जी से, आप यहाँ क्यों ए, ए, मेट्रो में घूम रहे हैं? आप कभी जनरल ट्रेन में बैठिए, दूर जो बिहार से ट्रेनें आ रही हैं, महारा अन्य राज्यों से, उत्तर प्रदेश से आ रही हैं, उसमें देखिए जनता क्या कह रही है, कैसे लोग मर रहे हैं, दुकानें बंद हो चुकी हैं। कोरोना में जो गांव में जाकर दुकान इस उम्मीद पर खोले थे कि यह सरकार जो है हमें बताई है कि इतने लाख लोगों को रोजगार मिलेगा, कोई रोजगार नहीं है। महंगाई इतनी है कि साठ हज़ार कमाने वाले आज भीख मांग रहे हैं।
तो माहौल क्या है, मैं बस आज इतना ही।